Mumbai का मशहूर कुर्ला और कुर्ला का एक मशहूर वार्ड है वार्ड नंबर 151 और हमारे साथ पूर्व नगर सेवक कमलाकर बाला नाइक जी हैं, शिवसेना पार्टी से। पहले का दो तीन बार चुनाव जीत चुके हैं, पहले भी नगर सेवक थे, काफी जनता की समस्या जो थी उसके ऊपर उन्होंने काम किया है। आइए कमलाकर बाला नाइक जी से जानते हैं वार्ड नंबर 151 में जो पब्लिक की जनता की जो समस्या चौबीसों घंटे बनी पड़ी है। अभी उस वार्ड की जो नगर सेवक है भारतीय जनता पार्टी के हैं राजेश फुलोरिया। पब्लिक जनता संतुष्ट नहीं है क्योंकि उनके काम पूरे नहीं हो पा रहे हैं। आइए कमलाकर बाला नाइक जी से जानते हैं वहां की जो समस्या है चौबीसों घंटे क्यों बनी पड़ी है, ये भी नगर सेवक रह चुके हैं और पब्लिक जनता के लिए क्या फॉलोअप ले रहे हैं, क्या काम करने वाले हैं। आइए कमलाकर बाला नाइक जी से जानते हैं। सर, CEN NEWS चैनल में आपका स्वागत है।
नमस्ते।
मैं जानना चाहूंगा वार्ड नंबर 151, देखा जाए तो चुनाव में आपने बराबर की टक्कर की लड़ाई लड़ी थी और पब्लिक में जनता में हर किसी में विश्वास था कि आप चुनाव भारी बहुमत से जीत, जीत कर आएंगे और हमें भी विश्वास था, लेकिन कोई ना कोई कारण से आप चुनाव नहीं जीत पाए। हो सकता है आने वाले चुनाव में पब्लिक वापस आपको भारी बहुमत से जिता के देवे। इस समय वार्ड की जो समस्या है पब्लिक की, वो चौबीसों घंटे बनी पड़ी है। गटर की, पानी की, लाइट की, सफाई की, इन मुद्दों पे काम नहीं हो पा रहा है। क्या कहना चाहेंगे आप?
लोगों ने उनका समाज बहुत बड़ा था उसमें, तो राजेश फुलवारिया का समाज होने के कारण, मारवाड़ी समाज होने के कारण उनको भारी वोटों से एक साइड वोटिंग दिया, क्योंकि वो दो बार लड़ा था और हारा था। फिर भी ये लोगों ने ये टाइम सोचा कि अपना आदमी आएगा, भाजपा का साथ है उसके साथ तो आएगा, इसके लिए दिया था। उसमें से आधा एरिया मेरे को पहला, पहले से था और नया होके एक पूरा वार्ड बना था। इसके लिए आज मेरे जो वार्ड में आधा जो एरिया है, ठक्कर बापा स्कूल से लेके सेल कॉलोनी चार नंबर रास्ते तक, वो आप देखेंगे तो उसमें काम हम लोग इतना दबा के किया था। उसके बाद जो नगर सेवक चुन के आया उसने कुछ भी उसमें सलाह किसका लिया नहीं है, कुछ काम किया नहीं है, कभी महानगर पालिका देखा नहीं था। इसके लिए उसको इस महानगर पालिका में कैसा काम किया जाता है, साल भर में कोई काम नहीं किया है। पुलिस स्टेशन रहने दो, अगर कौन सा भी मैटर रहने दो, उसको वो नहीं करेगा, मैं ये करूँगा नहीं, मैं महानगर पालिका, तो महानगर पालिका सीवरेज लाइन, वाटर, गटर में संडास की सुविधा, इसकी बहुत बड़ी तकलीफ है, वैसे की वैसे ही उधर पड़ी है और लोग उसको, उसी समाज को वापस गाली देना चालू किया है कि गलती से हम लोग गलत आदमी को चुन के लाए हैं।
क्या कहेंगे आपकी तरफ से क्या फॉलोअप है उस वार्ड में? और आगे आप अपने पार्टी से अगर देखा जाए तो आपके शिवसेना पार्टी के ही एमएलए हैं मंगेश कोलारकर जी, आगे आप क्या फॉलोअप ले रहे हैं वहां की पब्लिक की जनता की जो समस्या वो दूर हो सके?
अ, मैं तो लोगों के टच में हूँ, जो लोग मेरे पास आते हैं मैं सबका काम करता हूँ। जो नगर सेवक है उसने ये पहली बार अपना काम करना ज़रूरी है, पर वो लोगों की समस्या ही सुनता नहीं, दिन भर किधर घूमते रहता है, लोगों को मिलते नहीं, उनके कार्यकर्ता भी कंटाल गए हैं, अनलीगल काम में ज़्यादा प्राव-, प्राविधान कर रहा है, खुद का घर भी उसका अनलीगल में गिना गया है, महानगर पालिका के सब्जेक्ट में दिया है। वो ऐसे सभी काम चालू है उसके। मैं लोगों को, जो लोगों की तकलीफ है, जो हमारी पूर्व नगर सेविका और मैं जो काम पास किए थे वो हम लोग कार्यान्वित करने को प्रोसीजर में कर रहे, फिर भी जो नगर सेवक सिटिंग रहता है उसको हरकत लेके काम रुकाने का काम उसका चालू है। काम कोई भी नहीं हो रहा है, लोगों को तकलीफ बढ़ रही है। एमएलए साहब ने जो निधि लाया है वो ये दो तीन महीने में जो शेड्यूल कास्ट का निधि लाया है वो दो तीन दिन महीने में अभी लोगों के उपयोग में आएगा और उसके पीछे हम लोग लगे हैं।
बाला नाइक जी, मैं जानना चाहूँगा कि आपने अभी कहा कि राजेश फुलरिया जो भारतीय जनता पार्टी के नगर सेवक है वार्ड नंबर 151 के, आपने कहा कि उनका जो स्ट्रक्चर है, जो घर है, वो इलीगल है, किस तरह है और कैसे?
उसको, उसके दादाजी को, अ, वो स्ट्रक्चर दिया गया था कराची से आने के बाद। उनके वो लोगों ने दो घर बनाए और उस दो घर में से मूल जो अलॉटमेंट लेटर है वो उनके अंकल के नाम पे ट्रांसफर हुआ है। और ये जो स्लिप ऑफ लैंड में इन्होंने अनलीगल बांधा है और उसका प्रॉपर्टी कार्ड में किधर भी नाम नहीं है उनके पिताजी का। और ये अभी घर है वो तीन मंजिली घर है। ये जो कोर्ट में केस चालू है, गौतम साबले और मैं हम लोग डाला है अनलीगल में, तो उसमें वो केस में फाइट होएगा और उसमें वो डिस्क्वालिफाइड होने का चांसेस बहुत बड़ा बढ़ गया है, क्योंकि खुद नगर सेवक ही अनलीगल घर में रहता है तो लोगों को अनलीगल का ही प्राविधान प्रोड्यूस करेगा और ये कायदे से गुनाह है, तो इसके लिए उसका हेयरिंग स्मॉल कोर्ट में चालू है।
मैंने जाना, मैं जानना चाहूँगा कि आपने अभी कहा कि गौतम साबले भी इन्वॉल्व हैं, केस किए हैं राजेश फुलरिया के ऊपर, ये क्या मामला है?
गौतम साबले ने भी इनके ऊपर कास्ट और अनलीगल बांधकाम का काम जो इनका घर है, इसके वजह से कारपोरेशन में इसका नगर सेवक पद रद्द करने के लिए, अ, जो इलेक्शन के बाद स्मॉल कोर्ट में अपील किया है।
मैं जानना चाहूँगा कि जब आप पहले नगर सेवक थे तब आपने अपने निधि फंड से क्या-क्या वहाँ पर डेवलपमेंट किया है?
मेरे निजी फंड से मैं उधर स्कूल, कॉलेज और महानगर पालिका अनेक प्रोविजन किया। उधर garden, Ganga Mata garden, Jetavana garden देखने लायक बनाए। सभी रोड जितने पेवर ब्लॉक के जितने रोड थे सब मैं बनाया है। गंगा माता के पास का सूरज लाइन का है, अंदर सूरज लाइन का है, सब पाड़े में कोबा लादी, ये सब इतने प्रोविजन किए थे कि लोगों की जहन में है इंग्लिश मीडियम स्कूल जो शाम के लिए चालू किया था, और मेरा सबसे बड़ा स्वप्न था उसमें कि आरोग्य केंद्र उधर खोलूँ, उसके लिए गुजराती स्कूल में उसको हम लोग सैंक्शन लेके रखा था, पर ये नगर सेवक ने एक साल हो गया आज तक उसमें कुछ भी प्रावधान में काम किया नहीं है।
क्या कहेंगे, अगर ये आपने अगर हॉस्पिटल के लिए, मेडिकल के लिए, पब्लिक के लिए, गरीबों के लिए आपने अगर फाइल पास करवाई है तो क्यों नहीं पास हो रहा? क्या नगर सेवक रुकवा रहा है उसे?
नहीं, उसके लिए फॉलोअप करना जरूरी है। वो जो गुजराती स्कूल है वो हिंदी मीडियम स्कूल ठक्कर बापा में इनबिल्ट जाना मांगता है, और उसके बाद वो हेल्थ कमेटी में जाके उसका वो सब सैंक्शन हुआ है, उसको पुटअप करके उसको डेवलप करके उसको उधर ला मेडिकल कैंप सेंटर लाना जरूरी है।
अगर देखा जाए तो सेल कॉलोनी के पास एक ओमकार बिल्डिंग है, अभी हाल ही में प्रोजेक्ट तैयार हुआ है, उसके पास हजारों की संख्या में झोपड़पट्टी है, लोग रहते हैं, और वहीं पे एक शौचालय है जिसका चौबीसों घंटे पानी रोड पर आता है। इसके बारे में क्या सोचा आपने?
इसके लिए महानगर पालिका का सीवरेज लाइन उधर बहुत डैमेज हो गया है, उन्नीस सौ कुछ पचास में डाला रहेगा, सदुसठ में डाला है, वो रिप्लेस करना जरूरी है, वो नहीं करेंगे। और दूसरा प्रोविजन ये है कि ठक्कर बापा रहने दो, नेहरू नगर रहने दो, नहीं तो और कौन सा भी ये शिवसृष्टि रहने दो, इसका जो व्यास का लाइन है वो 24 इंच का है तीनों का मिला के, और जाता भी है 24 इंच से ही हाईवे रोड से होके घाटकोपर को जाता है। वो माइक्रो ड्रेनिंग जब तक चालू नहीं होगा, मेरे टाइम माइक्रो ड्रेनिंग का काम हुआ था जो 48 इंच का है, वो जब भी चालू होएगा सब नगर सेवक इसमें झगड़ेंगे तो ठक्कर बापा का इंटरनल लाइन थोड़ा चेंज करना पड़ेगा, 6 इंच की लाइन ही है, सब 9 इंच का करना पड़ेगा और उसके लिए प्रोविजन करना पड़ेगा, और उसके बाद ही ठक्कर बापा नेहरू नगर शिव सृष्टि का सीवरेज लाइन कभी रुकेगा नहीं, क्योंकि जो micro draining project sewerage line का आज तक अभी तक यहाँ पूरा किया गया नहीं, क्यों बंद है मेरे को मालूम नहीं, क्योंकि मैं अभी महानगर पालिका में नहीं है, पर उस वजह से सब काम रुके हैं। तो ये करने के लिए सब नगर सेवकों ने पुढ़ाकार लेना जरूरी है।
आप अपने सभी मतदाताओं को क्या कहना चाहेंगे?
मतदाताओं को करना है कि नगर सेवक आपसे काम नहीं करता रहेगा तो हम लोग बैठे हैं, हम 24 घंटा यही काम करते हैं, और लोगों ने खुद भी अवेयरनेस लाना जरूरी है, अपना गली अपना स्वच्छता कैसा रखना चाहिए, और सभी अधिकारियों के नंबर भी आपके पास खुद के गली के कोई प्रमुख रहेंगे तो उनके पास लेना जरूरी है, नहीं रहेंगे तो मैं दे दूंगा, और उस तरह से काम करना है। नगर सेवक रहे और न रहे फिर भी स्वावलंबन रहेंगे तो काम अच्छी और सुधरता हो जाएगा।
आपने देखा कमलाकर बाला नाइक जी ने क्या कहा। वार्ड नंबर 151 में जो समस्या चौबीसों घंटे बनी पड़ी है उसके लिए कमलाकर बाला नाइक जी बार बार फॉलोअप करेंगे।
जो जनता ने उन्हें पहले चुनाव में जिताया था उनके साथ चौबीसों घंटे बने पड़े रहेंगे। कैमरामैन दौलत तिवारी के साथ राज पांडे, CEN NEWS, Mumbai.